This channel does not promote or encourage any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose. सीखने को मिल जाएगा. तो जो जो भी न्यूआ है यार भाई की चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना है. तो आज यार आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने AdSense अकाउंट में बैंक अकाउंट जो है वो कैसे अड कर सकती हैं. पहले जो है हम लोग Western Union से पैसे ले लेते थे लेकिन अब जो है बैंक अकाउंट वो मांग रहा है तो बैंक अकाउंट कैसे अड करना है आपने अपने अकाउंट में AdSense वाले account में अपना bank account कैसे add करना है उसके बारे मैं आज में बताऊंगा तो वीडियो को आपने पूरा start से end तक देख लेना है और जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही आपने simple follow कर लेना है तो simply आपने AdSense को open कर लेना है Google Chrome में यह जहां भी आप लोग खोलते हैं PC में खोल रहे हैं तो तब भी खोलने आप लोग मैंने यहां पर open कर लिया है यह मेरा AdSense account है तो simply ऐसे करके आपके सामने open हो जाएगा तो यह मेरा AdSense account है यहां पर मुझे जो है अब bank account जो है मेरा वो add करना है तो simply यहां से 3 lines पे जाऊंगा नीचे यहां पर आपको payments का option दिख जाएगा उसके उपर आपने simply click करना है तो आपके सामने एक form ऐसा open हो जाएगा यहां पर आप लोग देख सकते हैं ऐसा करके form आजाएगा आपके पास यहां पर नीचे लिखा हुए how you get paid तो उसके उपर आपने click करना है तो यहां पर देखें मैंने एक जो है अपना bank account add कर रखा है तो यहां पर देख सकते हैं मेरा add हुआ वा है तो simply यहां पर add payment method का option है simply आपने इसके उपर click कर लेना है और यहां पर आपके सामने एक screen open हो जाएगी यहां पर दो option दे रहा है आपको यहां पर पहले तीन होते थे नीचे western union का option भी होता था लेकिन अब वो इन्होंने हटा दिया है 2020 में तो simply आपने first वाले option पर click करना है wire transfer details तो यहां पर आपके सामने एक page जो है वो open हो जाएगा तो simply आपने यहां पर इस page को fill कर लेना है आपका जो भी name है जो भी आपका name है bank account की उपर और जो भी आपका bank का name है और यह जो लिखा हुआ है swift BIC तो यह भी आपने जो है यह मैं आपको बतायता हूँ कि यह आपको कहां से मिलेगी यह आपको कहां पर मिलेगी तो काफी लोगों का यह question है तो यह आपको मिलेगी आपके bank manager से आप लोग उससे पूछ सकते है कि भाई BIC number क्या है तो वो आपको बता देगा यह 8 यह 11 हिंसों का number होता है वो आपको bank वाला बता देगा इसके बाद IBA number आपकी checkbook के उपर भी लिखा होता है और आपको bank से भी पता चल जाएगा तो यह दोनों चीज़ें आपको simply पता चल जाएगी तो इसके बाद जो नीचे दो चीज़ें हैं वो आपने fill नहीं करनी है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि 8 ये 11 करेक्टर का जो है वो होगा code वो आपने डालना है यापर तो simply वो भी आपने ले लेना है अपने bank वाले से और उसके बाद आपने यहाँ पे इसको लाके डाल देना है उसके बाद नीचे आपको option मिल जाएगा यहाँ से आपने इस Q पर टिक कर लेना है set as primary और इसके बाद save के बटन पे आपने click करना है तो आपका payment method जो है वो simply add हो जाएगा तो यही आज की वीडियो थी यार यही आपको बटाना था मिलते हैं next वीडियो में